नमस्कार साथियों, वन Hindi.Com के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं दीपिका मिश्रा और आज मैं आपको बताने वाली हूं गोस्वामी तुलसीदास जी के बारे में। गोस्वामी तुलसीदास जी का जन्म 1511 ईस्वी में कासगंज में उत्तर प्रदेश में हुआ था, लेकिन कुछ लोगों का मानना है कि इनका जन्म उत्तर प्रदेश के राजापुर गांव में हुआ था। इनके जन्म के बारे में विवादास्पद है। तुलसीदास जी रामचरितमानस की रचना के लिए प्रसिद्ध हैं। इनके पिताजी का नाम आत्माराम दुबे और माँ का नाम हुलसी था। ऐसा कहा जाता है कि जब इनका जन्म हुआ था तब इनके मुंह में पहले से ही दांत थे और इनके मुख से राम नाम का उच्चारण निकला था और तभी से लोग इन्हें राम बोला कहने लगे और इनके जन्म के दूसरे दिन ही इनकी माता का देहांत हो गया था। तुलसीदास जी का जीवन घोर संघर्ष की गाथा है। तुलसीदास जी का पालन पोषण चुनिया नामक एक दासी ने किया था। जब तुलसीदास जी पाँच वर्ष के थे तब चुनिया का भी देहांत हो गया था और इसके बाद श्री नरहर्यानंद जी ने तुलसी को अयोध्या में ही अध्ययन कराया, वहाँ पे वेद वेदांग की शिक्षा दी और वहीं पे ही इनका विवाह रत्नावली से करवा दिया गया। और ऐसा कहा जाता है कि ये शुरू से ही प्रखर बुद्धि के बालक थे। इन्हें जो भी समझाया जाता था, जो भी शिक्षा दी जाती थी, ये जल्दी से ही ग्रहण कर लेते थे। एक बार की बात है, रामकथा सुनते समय उन्हें मनुष्य के वेश में एक प्रेत मिला, जिसने उन्हें हनुमान जी का पता बताया। तब हनुमान जी से मिलकर तुलसीदास जी ने राम जी के दर्शन की इच्छा जताई। तब तुलसीदास जी चित्रकूट को चल दिए। एक दिन अचानक मार्ग में ही दो बड़े ही सुंदर राजकुमार घोड़ों पर सवार होकर धनुष बाण लिए हुए उन्हें दिखाई दिए, लेकिन तुलसीदास जी उन्हें पहचान ना सके क्योंकि वे ही राम और लक्ष्मण थे। फिर एक दिन भगवान राम जी बालक के रूप में पुनः प्रकट हुए। उन्होंने तुलसीदास जी से कहा, बाबा हमें चंदन चाहिए, क्या आप हमें चंदन देंगे? तब हनुमान जी ने उन्हें याद दिलाना चाहा कि यही साक्षात भगवान जी हैं, आप इनके दर्शन अच्छे से कर लीजिए, लेकिन वह उन्हें कैसे याद दिलाते। तभी हनुमान जी ने वहाँ पे तोते का रूप धारण किया और एक दोहा कहा, चित्रकूट के घाट पे भई संतन की भीड़, तुलसीदास चंदन घिसे तिलक करें रघुबीर। दोहा को सुनते ही तुलसीदास जी समझ गए कि यही साक्षात रामचंद्र जी भगवान हैं और उनकी छवि को देखकर वे इतने भाव विभोर हो उठे कि अपनी सुध-बुध ही उन्होंने खो दी। और तभी भगवान रामचंद्र जी ने तुलसीदास जी के मस्तक पर चंदन लगाया और तुलसीदास जी अंतर्ध्यान हो गए। संवत 1631 में तुलसीदास जी ने श्री रामचरितमानस की रचना प्रारंभ की और दो साल सात महीने और छब्बीस दिन में यह अद्भुत ग्रंथ संपन्न हुआ।
आज भी मंगल कार्यों में रामचरितमानस का पाठ आयोजित किया जाता है। इसके अलावा भी कुछ अन्य रचनाएं हैं, जैसे राम लला नहुछु, वैराग्य संदीपनी, रामाज्ञा प्रश्न, जानकी मंगल, सतसई, पार्वती मंगल, गीतावली, विनय पत्रिका, कृष्ण गीतावली, बरवै रामायण, दोहावली और कवितावली। संवत 1680 में श्रावण कृष्ण तृतीया शनिवार को तुलसीदास जी ने राम शब्द का उच्चारण करते हुए अपना शरीर त्याग दिया। दोस्तों, आशा करती हूँ यह वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। तो जल्दी से लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और यदि इस चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।